Hello friends, welcome back to my channel. So friends, हमारा कलर कॉम्प्लेक्शन कितना ज्यादा फेयर क्यों ना हो, हम कितने ज्यादा सुंदर क्यों ना हो, लेकिन यदि हमारे चेहरे पर अनचाहे बाल दिखाई देने लगते हैं तो ये हमारी खूबसूरती को एकदम डाउन सा कर देते हैं। इन unwantedhair की वजह से फ्रेंड्स कई बार हमारा कलर कॉम्प्लेक्शन जो है वो डार्क नजर आने लगता है। कई बार हम पार्टी वगैरह में जाते हैं, मेकअप करते हैं तो फाउंडेशन वगैरह जो क्रीम लगाते हैं वो भी अलग सी दिखाई देने लगती है, जो कि हमें बहुत ज्यादा देखने में बुरा लगता है। कोई टोक दे तो और ही ज्यादा दिल टूट सा जाता है। सो, आज जो घरेलू ट्रीटमेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ, इसके इस्तेमाल से फ्रेंड्स आप अपने unwantedhair को तो दूर कर ही सकते हैं। खास बात यह है इस रेमेडी की कि ये आपके चेहरे के कालेपन, टैनिंग को भी दूर करने वाली है। आज मैं आप सभी के साथ कच्चे आलू से बनी एक बहुत ही बेहतरीन सी होम रेमेडी फ्रेंड शेयर करूंगी, जिसके इस्तेमाल से आपके facial hair तो गायब होंगे ही, साथ ही चेहरे पर होने वाला कालापन, टैनिंग, दाग धब्बे ये भी कम आपको होते नजर आएंगे। तो आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल धमाल मचाने वाला है, उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है जो अपने facial hair से बहुत ज्यादा परेशान है। पूरी प्रोसेस को जानने के लिए कि रेमेडी को कैसे बनाना है एंड यूज करना है, उसके लिए वीडियो को फ्रेंड्स आपको एंड तक जरूर वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स बस आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको आज का मेरा ये वीडियो जरा सा भी हेल्पफुल, यूजफुल, इंफॉर्मेटिव लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यदि आप मुझे आज पहली बार देख रहे हैं एंड चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में भी आप मेरे और अच्छे वीडियोस देख सकें। सो बिना देरी करते चलिए आइए फटाफट से अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए मैंने यहाँ सबसे पहले लिया है क्लीन बाउल। उसमें फ्रेंड्स एक चम्मच के करीब हम ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर। जो भी कॉफ़ी आपके घर में इजीली अवेलेबल है उसका यहाँ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, चेहरे के दाग धब्बे, स्किन पर होने वाले कालापन को ये दूर करता है। इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स आधा चम्मच के करीब हम चावल का आटा यानी कि राइस फ्लोर, जिसे आप आसानी से घर में भी बना सकते हैं एंड मार्केट में भी ईजिली अवेलेबल है। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें आप एक चम्मच के करीब ऐड करेंगे एलोवेरा जेल। तो यहाँ मैं प्लांट वाला जो जेल है उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। मार्केट वाला यदि आपके पास है उसे यूज़ करना चाहते हैं तो उसका भी यहाँ यूज़ आप कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स राइस फ्लोर यानी कि चावल के आटे का जो मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ इस रेमेडी को बनाने के लिए, स्किन पर वाइटनिंग का काम करता है। कोरियन ब्यूटी सीक्रेट इंग्रेडिएंट है ये। कोरियन लोग्स की आपने स्किन देखी कितनी ज़्यादा ग्लो करती है क्योंकि वो चावल को अपने चेहरे पर लगाते हैं। मेथड बहुत सारे हैं, आज मैं आपको ये वाला मेथड यूज़ करके बताने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने जो है एक चम्मच करीब एलोवेरा जेल जो है प्लांट का ले लिया है, मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही फ्रेंड्स इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब जो होता है आलू का रस यानी कि पोटैटो जूस। तो यहाँ मैंने आलू को धो लिया, उसे कद्दूकस कर लिया एंड इस तरीके से निचोड़ के उसका हम जूस निकाल लेंगे।
जिसे
सिर्फ हमें जूस का इस्तेमाल करना है।
उसके साथ ही फ्रेंड्स तीन चार ड्रॉप्स के करीब आप इसमें ऐड कर देंगे लेमन जूस, यानी कि नींबू का रस। बीज जो भी है आप निकाल देंगे, सिर्फ जूस का ही यूज़ करेंगे। साथ में इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स वाइट कोलगेट। तो यहाँ मैं एक मटर के दाने के जितना जो वाइट कोलगेट है उसका यूज़ कर रही हूँ, उसमें मिक्स कर देंगे। सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाने के लिए आप चाहें तो कच्चे दूध या फिर रोज़ वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैं रोज़ वाटर का इस्तेमाल करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा करके ही आप इसमें रोज़ वाटर ऐड करेंगे एंड इनको मिक्स करते चलेंगे। एकदम से सारा रोज़ वाटर नहीं डाल देंगे, दो चम्मच के करीब, नहीं तो रेमेडी बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हो जाएगी एंड लगाने में फिर प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ थोड़ा थोड़ा करते हुए ही आप रोज़ वाटर इसमें ऐड करेंगे एंड सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते चले जाएंगे। सो फ्रेंड्स मैं जैसे जैसे इनमें चीज़ें ऐड करती जाती हूँ उनके बारे में भी आपको अच्छे से बताती चली आती हूँ कि वो किस तरीके से हमारी स्किन पर काम करता है, तभी मैं उसको इसमें ऐड करती हूँ। आप चाहे तो इन इंग्रेडिएंट्स के बारे में फ्रेंड्स गूगल में भी जाकर सर्च कर सकते हैं कि किस तरीके से यह हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, स्किन के नेचुरल ग्लो को लाने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ हमने इसमें ऐड किया नींबू का रस, जिसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो कि चेहरे पर होने वाले दाग धब्बों को लाइटन अप करता है, स्किन टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ बनाता है, टैनिंग को रिमूव करता है। कोलगेट जो होता है वो unwantedhair की रूट्स को बहुत ज़्यादा वीक बना देता है।
तो
यहाँ मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है।
सो फ्रेंड्स रेमेडी जो है बनके तैयार हो चुकी है। स्किन पर कैसे अप्लाई करें कि आपकी टैनिंग भी रिमूव हो, unwantedhair भी गायब हो जाए, चलिए पूरी प्रोसेस मैं आपको आगे की वीडियो में करके दिखा देती हूँ। सो वीडियो पर बने रहें एंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। एंड साथ ही फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को यहाँ तक देखा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बाद में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। सो कीप वॉचिंग।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर कितनी ज़्यादा पैर पर हेयर ग्रोथ है, जिसे मैं आपको रिमूव करके दिखाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स जब आप इस रेमेडी को अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे unwantedhair को रिमूव करने के लिए, या फिर आप इसे ग्लोइंग पैक की तरह भी अपनी स्किन पर अप्लाई करने जा रहे हैं, तो स्किन को सबसे पहले आप अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, क्लीन कर लीजिएगा। स्किन पर किसी भी तरीके का धूल मिट्टी, पोल्यूशन, मेकअप, मॉइस्चराइजर कुछ भी नहीं होना चाहिए। स्किन एकदम साफ सुथरी होनी चाहिए। उसके बाद इस रेमेडी को एक थिक लेयर के साथ आप अपनी स्किन पर अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। आप चाहें तो स्पून की हेल्प से या फिर ब्रश की या फिर फिंगर की हेल्प से भी इस रेमेडी को आसानी से लगा सकते हैं। रेमेडी थोड़ी सी थिक ही बनाइएगा, तभी आपको लगाने में आसानी होगी। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ मैं फ्रेंड्स कॉफ़ी का इस्तेमाल की हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स कई बार क्या होता है हम वैक्सिंग वगैरह कराते हैं या फिर हम क्रीम्स वगैरह का सहारा लेते हैं जो कि चीप होती हैं, लेकिन वो हमें रिजल्ट इंस्टेंट दे देती हैं। तो ऐसे में हम इन चीज़ों का यूज़ कर लेते हैं तो ये स्किन पर साइड इफेक्ट छोड़ जाते हैं, स्किन को काला करने लगते हैं। कुछ लोग अंडर आर्म्स में भी जो क्रीम्स लगा लेते हैं जिसकी वजह से उनकी स्किन जो होती है वो काली होने लगती है। तो इस तरीके से आपकी स्किन काली भी नहीं होगी जब आप कॉफ़ी से बनी इस रेमेडी को यूज़ करेंगे। तो यहाँ आप देखिए मैं आपको पैच टेस्ट करके थोड़ा सा दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये रेमेडी आप अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे, उसको अच्छे से ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद ही आप इस रेमेडी को रिमूव करेंगे।
रिमूव करने के लिए आप वेट वाइप का सहारा ले सकते हैं। दूसरा रेमेडी बहुत ज़्यादा आपकी ड्राई हो गई है, जैसे कि मेरी हो गई है, वैसे तो आपको सिर्फ इसमें पाँच से सात मिनट अपनी स्किन पर रखना है, लेकिन सपोज ज़्यादा ड्राई हो गई है तो आप थोड़ा सा इसे रोज़ वाटर से या फिर नॉर्मल पानी से अच्छे से डैप डैप करके इस रेमेडी को आप गीला कर लीजिएगा, मतलब नम कर लीजिएगा। उसके बाद किसी भी वाइप से आप अपवर्ड डायरेक्शन में इस रेमेडी को रिमूव करेंगे तो आप विजिबल रिजल्ट देखेंगे, एकदम मैजिक आपकी स्किन पर होने वाला है। आपके सारे unwantedhair रूट से निकल के एकदम बाहर आ जाएंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। जो इस रेमेडी है इसमें सारे unwantedhair बहुत ही आसानी से आपके निकल के बाहर आ गए हैं। वैक्सिंग कराने से यदि आपको बहुत ज़्यादा पेन होता है एंड जो थ्रेड कराने से यदि आपकी स्किन लूज होती नजर आ रही है तो ये वाला मेथड एक बार आप ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स अपवर्ड डायरेक्शन में हल्की से प्रेशर के साथ रब करते हुए इस रेमेडी को मैंने रिमूव कर दिया है। unwantedhair सारे रिमूव हो गए हैं। मैं आपको डिफरेंस करके अभी दिखाने वाली हूँ कि जहाँ पर हेयर पे मैंने ये रेमेडी लगाई थी वहाँ के रिमूव हुए हैं एंड दूसरी साइड के रिमूव नहीं हुए हैं। तो लाइव प्रूफ करके मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से इस रेमेडी ने आपकी स्किन पर आपको रिजल्ट देने वाली है। तो यहाँ फ्रेंड्स मैंने अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन कर लूँगी। रेमेडी रिमूव करने के बाद स्किन को बहुत अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, क्लीन कर लीजिएगा। तो यहाँ मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर की हेल्प से स्किन को और अच्छे से क्लीन कर लूँगी, क्योंकि रोज़ वाटर हमारे पोर्स को मिनिमाइज करता है, स्किन को डीपली क्लीन भी करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं मैंने स्किन को कितने अच्छे से क्लीन कर लिया है। रिजल्ट आप सभी के सामने, इस जगह कितनी ज़्यादा हेयर ग्रोथ है। राइट हैंड साइड देखेंगे आप एंड दूसरी तरफ देखेंगे लेफ्ट साइड, तो सारे बाल आपके इस रेमेडी में निकल के बाहर आ गए हैं। तो इस तरीके से आप इस रेमेडी को बनाएंगे, यूज़ करेंगे तो आपकी भी unwantedhair से आपको छुटकारा बहुत आसानी से मिल जाएगा।
यदि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा टैनिंग, कालापन आ गया है तो उसे भी ये रेमेडी रिमूव करती है। तो बहुत ही आसानी से unwantedhair को आप घर की ही चीज़ों से रिमूव कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब आप इस रेमेडी को रिमूव कर देंगे, स्किन को वॉश कर लेंगे, तो स्किन को मॉइस्चराइज करना आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे, क्योंकि यहाँ unwantedhair हमने रिमूव किए हैं, पोर्स ओपन हो जाते हैं, उन्हें मिनिमाइज करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। वैसे भी अभी मौसम में काफ़ी ज़्यादा बदलाव आने लग गया है तो स्किन ड्राई भी होने लगती है, तो ऐसे में आप अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। यदि आप इस रेमेडी को अपने फेस पर लगा रहे हैं तो भी सेम मेथड से ही आपको रेमेडी को अपने फेस पर लगाना है एंड यूज़ करना है। तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट मुझे तो मिले हैं, तभी मैं आप सभी के साथ इस रेमेडी को शेयर कर रही हूँ। आपको भी इस रेमेडी से अच्छे रिजल्ट चाहिए तो एक बार देखते ही वीडियो को, इस रेमेडी को जरूर ट्राई करिएगा।
सो फ्रेंड्स, जान लेते हैं इस रेमेडी से जुड़ी कुछ और इम्पॉर्टेंट बातें। फ्रेंड्स, यदि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा टैनिंग है तो आप उसे पूरे चेहरे पर अप्लाई कर सकते हैं। unwantedhair की समस्या है तो खाली उस एरिया पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, इस रेमेडी के थ्रू आप अपने बॉडी के किसी पार्ट की टैनिंग को, कालेपन को दूर कर सकते हैं। ये रेमेडी जो है फ्रेंड्स बॉडी पॉलिशिंग की तरह आपकी स्किन पर काम करने वाली है। यदि आपकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है तो आप एक छोटा सा पैच टेस्ट कर लेंगे इस रेमेडी को अपनी स्किन पर अप्लाई करने से पहले, तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देने वाली है। सो आप भी इसे जरूर ट्राई करिएगा। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की रेमेडी आप सभी को पसंद आई होगी। सो वीडियो को यहाँ तक देखा, वीडियो से जुड़ी कोई भी बात यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
इस तरीके के वीडियोस देखना यदि आप पसंद करते हैं एंड चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया या फिर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके एंड आप मेरी वीडियो को अच्छे से वॉच कर सके। सो, मैं Vibha इस वीडियो को अब यही करने जा रही हूँ एंड जल्दी ही मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिए, इस तरीके की रेमेडीज ट्राई करते रहिए। Thank you for watching, bye bye.